चलो ठीक है यह पहला समिलिशन है वेव का कि वेव कैसे प्रपगेट करती है यह रिपल्स है बाटर की रिपल्स यह क्लिक किया यह है यह आ अगर मैं इसको कर रहा हूं यह जो गैप है ना यह समझ आ रहे हैं सभी सिगनल सी स्पीड से बाहर की तरफ भाग रहे हैं पहली पल्स जब बूंद गिरी थी यह पैदा हुई अगली बूंद गिरी यह पैदा हुई दौनों में अगर टाइम इंटरवल टी है तो सीटी का गैप है यहीं यह बात क्लियर है समझ में हैं कोई डाउस नहीं दो सब्सक्राइब करती है अब जड़ा देखो इसका साइड व्यू देखते हैं यह साइड वीव में समझ में हर पार्टिकल साइनसडल मोशन कर रहा होगा यह पार्टिकल ऊपर नीचे मूग कर रहे हो कि अगयों अगर पानी तो वहीं है बिलकुल इग्जैक्ली पानी वहीं है कॉइंट ऊपर नीचे हो रहे हैं और इसमें चहांद अच्छे अब आएग ठीक है मैं इस क्लैम को पकड़के ऊपर नीचे करने वाला हूं यह समझा है क्या हुआ है क्या करता हूं नो इंड कर देता हूं रिफ्लेक्शन नहीं चाहिए यह देखो जैसा मैंने डिस्टरबेंस दिया एस एस इस प्रोपेगेट किया और अगर उपर से नीचे दिया ऊपर ले गया नीचे ले गया देखो अगर मैं नीचे से ऊपर ले जाओंगा तो देखो नीचे की पल्स ही आई उपर की पल्स ही आई अगर मैं इसको स्लोप कर दूँ हां कर दिया अब रहे हैं तो जो मैं इसको डिस्टरबेंस दे रहा हूं वही डिस्टरबेंस आगे ट्रांसफर हो रहे हैं यह फील करने की कोशिश करो मैं इसको नीचे से ऊपर ले गया था वही डिस्टरबेंस तो आगे गये हैं और अगर मैं इसको नीचे से ऊपर फिर ऐसे ले आओ यह समझ गया न रहां तो यहां पर यह वेव ऐसी बन जाएगी क्योंकि यही डिस्टरबेंस आगे जाएगे तो यह वेव फैल जाएगी तो मैं देख दिखा रहा हूँ मैं इसको नीचे ले जाओंगा और उपर ले जाओंगा बन गया साइं अगे जाके फैलाव बड़ा हो जाना हम ने किया भाई पर तो वहां बिल्कुल पतला था जैसे जैसे वह आगे जाता जाएगा अब वही फोटो आगे बन गया है यह नहीं समझे प्रैक्टिकली होता है ना डेम होती है अब अब यह समझे प्रैक्टिकली एनरजी लॉस होती है ना तो हम कर रहे हैं आईडियल केस में बात कर रहे हैं तो यह यह सोचो साइन वेव कैसे पैदा कर रहा हूं मैं यह समझ में बड़ी अच्छी पैदा कि मैंने साइन वेव आया समझ में अब मैं क्या कर रहा हूं इसको प्रैक्टिकली की जगे यह कर देते हैं मशीन से फिट कर दिया अब मज आएगा इसको देखोगे तो मैंच कर रहे हैं मजबूरी हो उसकी हम जो इसका डिस्टरबेंस देंगे वही तो होगा ना तो सब्सक्राइब करना मुश्किल है न या लगातर करना कंट्रोल करना मुश्किल है न मुझे लगता मैं हाथ से इतना अच्छा कंट्रोल कर पाऊंगा थी फिरकंसी लाए परे तक्रिश्य वह च्छिए लोग अब देखना मैं ऑप्सिलेशन ही दे रहा हूं इसमें अगर हम किसी एक सिंगल पार्टिकल को अबजर्व करें जैसे यहां मैं बनाता हूं इस वाले ग्रीन पार्टिकल में अब समझ रहा है ग्रीन इसी बॉक्स के अंदर मूब कर रहा है उपन नीचे तो यह भी ऐसे चैम कर रहा है किसी और पार्टिकल को पकड़नू यह पार्टिकल भी ऐसे चैम कर रहा होगा किसी और पार्टिकल को पकड़नू यह उपन नीचे हो रहा होगा तो यह समझ पार हो कि हर पार्टिकल जो इसने ग्रीन वाले ने इसने जो लिए थे वही डिस्टरबेंस हर पार्टिकल ने लिए तरीका है तो अगर मैं इसमें पॉस करूं अब मैं इसको कॉस करूं अब मैं दो ले रहा हूं देखो एक यह और इन दोनों मैं समझ पार हो लेम्डा बैटू का डिफरेंस है तो मैं यह कह रहा हूं कि अगर यह नीचे जाएगा तो यह उपर जाएगा बिलकुल अपोजिट मूव करेंगे और तीसरा यह लेलू तीसरा यह है यह वाला पार्टिकल यह वाला पार्टिकल और यह वाला पार्टिकल बिलकुल सेम होगे एक सी मोशन होगी इन दौनों की देखा बनाके किसी भी इंस्टेंट पर दौनों सेम हाइट पर है किसी भी समय पाउज करके दिखाता हूं इसकी और इसकी हाइट सेम है किसी और इंस्टेंट पर देखे अब देखो अब भी सेम है लिए अगे सबीन का इसा क्यों हो रहा है क्योंकि इनके दीच में गैप लेंडा का है सोचो तो अगर दो पार्टिकल में लेंडा का गैप है तो उनकी इक्वेशन सेम बनेगी क्योंकि सेम टाइम पर सेम आईट आईगी सेम टाइम पर सेम आईट आईगी तो हम अगर माल लीजिए इसका लिखें कि इसका वाई कॉडिनेट इसका वाई कॉडिनेट ए साइन ओमेगा टी था प्लस वाई था तो यहां से किसी भी एक तो हम एक्स डिस्टेंस पर वाई कॉडिनेट क्या होगा तो मैं अलागे गा कि तो इस न इस संग्नल एक्स डिस्टेंस बाद सिगनल ऐसे बन गए और इसी को हम लिख सकते हैं ओमेगा टी माइनस की एक्स प्लस फाइड ये इसका फंक्शन है सब्सक्राइब इसको कर रहा है इसका एक्स का ये वाई एक्स टी है एक्स वाले पार्टिकल की हमने एक्षिशन लिखी है यह हम सिंप्ली ऐसे लिख रहे हैं कि सब्सक्राइब जो जीरो पर पार्टिकल उसका टी माइनस एक्स वैसी पर लिख दो इसका आजाएगी इसलिए हमने रिप्लेस कर दिया इस टी को टी माइनस एक्स पर यह समझ गए इसको अगर आप गौर से देखो तो यह ऐसा लग रहा है जैसे साइन ग्राफ आगे कि सक रहा है स्टेप से करके दिखाता हूं कि आप ऐसे देखो लगेगा आपको साइन ग्राफ आगे जा रहे हैं लग रहे हैं पक्का आगे आ रहे हैं तो ग्राफिकल टाइंस पॉर्मेशन से वह माइनस साइन आएगा विल्कुल यह बच्चे ने विल्कुल सभी पकड़ा है यह से सी से आगे जा रहे हैं अगर हमारा एसाइन के एक्स होता तो एक्स को एसाइन के एक्स माइनस सी टी ऐसे लिखते कुछ वही चीज़े घबराव मत ओमेगा टी माइनस वही है से मैं से अपन आगे कर रहे हैं कैसे पहले यहां में एक मिनिक पर वह ग्राफी बनाते एक मिइंट इस्क्रीन पूरी शेर डेक्टे इसा होगा अब मैं सिंप्ली से साइन एक्स माइनस पॉइंट टू टी यह समझा है क्या होने वाला है अगे हो जाएगा हर एक सेकंड में पॉइंट टू डिस्टेंस मूब कर जाएगा अभी जब मैं सिमिलेशन रन करूंगा सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब यह मैंने साइन एक्स माइनस टी का ग्राफ बनाया बनाया तो एक सेकंड में वन यूनिट खिसके गाई और अगर इस वेव को समझना है तो देखो मैं यहां क्या लिखता हूँ अब मैं यहां जियोमेटरी से पॉइंट बनाता हूं तो देखो एक पॉइंट मैं यहां लिया पॉइंट समझ मैं क्या हो रहे है अपनी जगह नीचे हो रहा है जैसे मैं मल्टीपल ऐसे पॉइंट बना दूंगा तो तुम्हें वो समझ में आने लगेगा देव का मुश्र वो जो अभी जो रसी वाला केस बना था वो दिखने लगेगा अब तुम्हें बिल्कुल वही दिखेगा जो दिखाना चाहरे तो अब अब देखना अब अगर मैं ग्राफ भी हाइड कर दूँ अब यह ग्राफ विजिबल है इसको अगर मैं हाइड कर दूँ अब इन पॉइंट की मुशन देखूं लग रहा है कि आप आगे जाता हुगा यह दर असल वह अपनी जगह मूब कर रहे हैं लेकिन डिफरेंस इनकी फेजिस में कोई मैक्सिमा कभी ले रहा है कोई मैक्सिमा कभी ले रहा है तो वेव का बशुच्व है समझ में यहां जैसे इसमें इक पॉइंट यूपर जाता है सब्सक्राइब को आगे कि ऑने लगता है बात आभी तो बस motion ऐसी होती हमें सिर्फ यह समझ की तो अग यह साइन तो हरची साइन everything is sign यह भी sign यह भी sign यह भी sign लेकिन अंतर कहां आ रहे हैं इसका phase five one five to five three five इसे साइन ओमेगा टी था टी माइनस xyc बना था हमार तो इसी को मैं लिखूं इसाइन ओमेगा टी माइनस ओमेगा बाइस T यहां से तो बनेंगे तो सइन जैसे ही Raf सबके लिकिन किसी का यहां से तो लेकिन अगर यह जो फाई एक्स है अगर इस फाई एक्स की वैलू टू के पाई हो गई टू एन पाई हो गई तो ग्राफ एज इस बनेगा यही वजय है कि हम इसमें सीधे ऐसा कह पा रहे हैं कि वो जो दो पार्टिकल जिनमें लेमडा का गया थे तो फेज हमारा क्या था कि एसाइन ओमेगा की माइनश के एक्स यह था तो फेज हमारा था के एक्स के था टू पाई वैवलेंडा इंटू एक्स तो पार्टिकल सेपरेटेड वाई लेमडा आरन फेज जिया दा है था न फेज मतलब उनकी एक्वेशन से तो अगर मैं इस वाले पार्टिकल और इस प्रोनों की मोशन हर इंस्टेंट पे एक सी होगी एक साथ वह उपर जाएंगे एक साथ नीचे जाएंगे सब कुछ एक साथ है पक्का ये क्लियर है ये सब तो तो ये लेंडा कवर करने के लिए इतनी देर में ऊपर नीचे आया उतनी देर में ग्राफ आगे कि सब गया सीटी ये सोचो मैच करो ये लाइन इससे मैच करो जब हमने इसमें सीवा एक्स कियता ना अपने माइनस तो उससे हमें उसके कर्रिस्पॉंडिंग पार्टिकल का टैम मिलेगा जो एक्स पर पार्टिकल उसका मिलेगा जो एक्स पर पार्टिकल अपने पार्टिकल साने अस अ मतलब अफूलेशन कर रहा है एससलिग कव्यूंड बलकुल आगर यहां में ऑक्सिलेशन बदल ना जैसा यहां शेप होगा जैसे यहां मैं ट्रेंगुलर टाइप का लूँ देखो बना जैसे यहां नीचे वाला स्वेल लूग वही बना तो वह तो सोर्स की मर्जी है माल क्यार जन्रेट होगा यह जो जन्रेट हो तो मैंने कहा था अगला आते हैं इसमें तो देखो सिंगल रिपल जब जन्रेट की थी तो कोई खास दिक्कत नहीं थी सीधे सीधे समझ में आ रहा था यह रिपल सैसी बनें इंट्रेस्टिंग होगा जब हम दो रिपल पैदा करेंगे एक रिपल यह पहली रिपल ठीक है कोई दिक्कत नहीं प्योर सर्कुलर हैं दूसरी रिपल जब जन्रेट की अब कुछ अजीब सा मुने वाला होगा इंट्रफरेंस बढ़ा दो यह कुछ अब देखो यह रिपल्स कुछ अजीब सी बन गई इंट्रफरेंस और डिस्ट्रक्शन हाँ अब रिपल पे अगर तुम गौर करो अच्छे से तो तुम्हें देखो यह लाइन देख रही है इस लाइन पे रिपल है ही नहीं तो इस्टरफरेंस ही नहीं है यहां भी मिसिंग है तो कौज समझ पा रहे हैं गड़बर क्या हुई होगी तो जब यह इस पॉइंट पर पहुंचेंगे तो फंक्शन क्या हो जाएगा इसने एक्सवन किया इसने एक्सटू किया तो कितना आएगा फंक्शन ऊपर वाले का बनेगा ए साइन ओमेगा टी माइनस के एक्सटू बनता तो दौनों के फेजर बनाते अगर तो देखो यह होरिजोंटल लाइन से एक का फेजर यह बनता एक का फेजर यह बनता यह समझ पर एक का एंगल के एक का एंगल के इनके बीच का एंगल कितना है और अगर यह और पाई हो गया तो तो दरसल इन पॉइंट पर वो डिफरेंस और पाई हो गया सब्सक्राइब तो उसके लिए हमें आना पुड़ेगा अगले को यह अब यह रिपल्स फील आ रही है दो रिपल्स है अब देखो मैं क्या लिख रहा हूं पहले मैं इस फंक्शन पर दौनों के ग्राफ बना रहा हूं कहां यहां डार के तो ग्राफ देखो कैसे राइट साइड ग्राफ दिख पा रहे हैं कि हाँ एग्जैक्ट्ली एक दूसरे को काट रहे होंगे देखो यहां बनाता हूं रफली काट रहे हैं लेकिन अगर मैं यहां रखता हूँ इसी को तो यहां यह ग्राफ एड हो रहे हैं यहां डार्क वाले पर बनाऊंगा तो देखो कट रहे हैं यहां से यहां से थोड़ा 3D है है वही चीज़ यहां यह देखी रिपल्स यहां यहां यह ग्राफ पे मैं वाइट पॉइंट मेरा कहीं होगा इसको पॉइंट ब्लू कलर का यह देखो यह ब्लू कलर का यह ऑक्सिलेट कर रहा है अगर मैं इस ब्लू कलर के पॉइंट को इस पर रख देता हूं मिनिमा वाले के यहां कहीं मिनिमा आ रहे हैं अब देखतें देखो अगर देखो तो ब्लू कलर हिल ही नहीं रहा है ब्लू कलर वाला पॉइंट देखो और वजह क्या है कि उस पर दो डिस्टरवेंस आ रहे हैं एक यह एक यह और यह कटते जा रहे हैं उपर डिस्टरवेंस देखो यह वाले पॉइंट अगर मैं सिर्फ एक सॉस रखता देखो एक ही रखता अब देखो ब्लू आला भी उपर नीचे हो रहे है यह यह देखो शाहिद यहां से समझ रहे हैं आब आरे समझ लेए और इसको हटा के दूसरा ये सोर्स चालू करूं तब भी उपन नीचे हो रहा है लेकिन अगर दौनों चालू कर दूं तो देखो यह ऐसे पॉइंट पर है जहां डिस्टरबेंस हैं ही नहीं लगता अब देखो यहां से अगर तुम देखो तो अपनी जगह लोकेटेट है देखो तो वजह समझ में आई इसने दो लिए हैं एक इससे सिगनल लिया एक इससे सिगनल लिया और दौनों सिगनल रितिफाक से कट गया आया इंटरप्रेंस का लॉजिक वाटर फुलू में भी कटती हैं हर उसमें हर वेव में यह कटे का चाहे वेव किसी भी तरह की क्यों ना हूँ सर मिनिमा आपने ग्राफ से बोला था ग्राफ से अभी आपने टर्म यूज किया था राइपल इसका मतलब वही है क्या विव रिपल रिपल हां अरे यह पानी की जो रिपल है ना उसी को रिपल करते हैं है कैसा मतलब तर सी बेव में कुछ चीज रहती है जैसे हमारी चोटी चीज गोटल वगएर वह आंगे चली जाती है वेव के साथ मैंने कई बार नोटिस किया है कि जो नहीं नहीं वही का लक्षी यार अब वो बॉटल काफी बड़ी है ना साइज नहीं तो वह तो आंगे लेकिन जो बॉट वगएरे रहती है ना वह एक जगा उपन नीचे रहती है वह तो डिपेंट करता है रिपल की साइज की मुकाबले ऑबजेक्ट की साइज कितनी है औबजेक्ट की साइज अगर छोटी है तो अपनी जगे ऊपन नीचे होगी नहीं तो दुक्का भी यह तुम्हारा सोर्स एस वन है यह सोर्स एस डू ना दौनों साइन वेव पैदा कर रहे हैं अभी स्मिलेशन रन करूंगा तो तो यह साइन वेव आगे की तरफ जा रही है ठीक है इसकी स्पीड सी वन से सी से सी सी से ठीक है अब यहाँ जो पी पॉइंट पे दो दो वेव इक साथ मिख नहीं यह ठीक है यह बहुल्याओ अभी यह क्या है यह वाले भूल जो पर नीचे सिर्फ इसको देखो जो यह बन रहा है यह अभी मैने जिसको सफलेक्ट किया ब्लु कलर से यह इनका रिजल्टेंट यह फीलार रिजल्ट एंट ऐसा बनना चीए दोनों का मिनिमा एक साथ पहुंच रहा है एक साथ पहुंच रहा है और वैसे भी देखो यह लेंट 3.59 बराबर है तो बराबर चेंज आया होगा दोनों में जो चेंज इसमें आया वही चेंज इसमें आया अब हम इसको खिसका के लाते हैं देखो अब इनके मैक्सिमा एक साथ नहीं आ रहे हैं और अगर मैं खिसकाते खिसकाते इस अब बताओ क्या हो रहा है अब इसका मैक्सिमा आ रहा है दूसरे का मैं निमा आ रहे है यह सब्सक्राइब और जो है यह जो है ना यह नए अब इसका मैं आपक्राइब और यह जो है तो यह जगें दो दो सोर्स मिल लेकिन कहीं कट जा रहे हैं कहीं जुड़ जा रहे हैं ठीक है एड हो रहे सब्सक्राइब है तो यहां तक बिलकुल क्लियर है ला रहा है और एक का मैक्सिमा कोई साथ में नहीं आए तो तो बीच में बीच का आशर आएगा ना देखो यह रिजल्ट है एक दम से जीरो नहीं हुआ है यहां जीरो है अब मैं इसको नीचे ला रहा हूं लाएं बढ़ते जुड़ते जुड़ते जा रहें और सबसे ज्यादा टेंडेंसी यहां है फिर कम होते गए और इसको ऐसे सोचो ना एक फेजर यह था एक फेजर यह था इनके बीच का एंगल बदल रहा है तो इनके बीच का रिजल्ट इंट बदलेगा ना अब हम मैथमेटिकली भी यह निकाल सकते है कि कैसा आएगा तो हम सिंप्ली क्या सोचें कि यह लेंद अगर एक्सवन यह लेंद अगर एक्सटू और अगर देखें तो फेज़ डिफरेंस कितना है कि एक्सवन माइनस के एक्सटू यह है एक और टूपाइब लम डाल लिख सकते हैं इन्टू डेल्टा एक से लिखने हूं एक्सवन माइनस एक्सटू को अब कि क्या है इस वह होता है ना ओमेगा टी माइनस यह जो हमने यहां डिफाइन किया था एक्सटू को एसाइन ओमेगा टी माइनस ओमेगा बाइसी एक्स यह लिखाता था यह लिखाता यह ओमेगा टूपाइब टाइम पीरियड है कि टूपाइब लम डा है इसका मतला अगर मैं फेजर बनाऊंगा तो यह समझ पार हो दौनों एक्विशन को फेजर से ही जोड़ा जा सकता है क्योंकि दो एक्विशन है एक है एसाइन ओमेगा टी माइनस के एक्सटू तो अब अगर इन दौनों का रिजल्टेंट हम रिसीव कर रहे हैं तो एनेट थेजर से ही तो जुड़ेगा यह डेल्टा फेज एंगल और डेल्टा फेज आएगा की ऐसाइबक माइनुस एक्स दू lifting यहीं टू पाईवा लैमडा डेल्टा एक्स और अब जरा सोचो अगर डेल्टा एक्स लैमडा हो गया सोक्री और अगल फाई उच्टा वाई बैदा डेल्टा लेम्डा है समझता है तो डेल्टा फेज्टीप आई होगा एब यहां डेल्टा फेज और वाई में थ्लेसंट ओं फ्लेसं वन कर चैना तो यह वाला हमारा कंस्ट्रक्टिव है यह वाला डिस लाया तो अपन यह कहते हैं उसी को तो टूपाई कहते हैं इस सेम फेज में होना एक ही चीज़ है सब्सक्राइब करता ना पॉजिशन पर डिपेंड कर रहा है कहां हम बात करते हैं यहां तक फीलिंग आ गई है अब बस एक छोटी सी फीलिंग और देलो फिर अपन इसको खतम करते हैं यहां देखो दोनों के बीच में डिस्टेंस का डिफरेंस जीरो जो इसका है वही इसका है तो डेल्टा एक्स जीरो है तो तो कंस्ट्रक्टरकी कंडिशन को सेड़िस्फाई कर रहा है अब देखना अगला कि अब हम यह करते गए तो यह डेल्टा एक्स अब नॉन-zero है और जुँभी हम इस पे आए तो यह डेल्टा एक्स की वैल्यू कितनी होगे गैप देखो कितना है पता नहीं तुम लोगों को दिख रहा है कि नहीं मुझे दिख रहा है 3.8 यह है 3.5.3 तो डेल्टा एक्स कितना होगे अब इसकी वेवलेंद देख ले कितनी है तो वेवलेंद मैं करता हूं किस से मेज़र इस टूल से मेज़र इस पॉइंट से इस पॉइंट के बीच का डिस्टेंस देखो कितना है और यह इत्वाक तो नहीं कहीं लेमडा हमारा पॉइंट सिक से और अभी जो पाथ डिफरेंस आया पॉइंट त्री जो की लेमडा बैट टू है और लेमडा बैट टू पर डिस्टेंस हुआ है इस सर्फ आई का आगया पॉइंट समझ में क्या हुआ है फेज की जगह हम डिस्टेंस में भी डिफरेंस देख सकते थे अब इस तेंस में यह एंगल से कंपेर करने का यह लॉटिक क्या है सोर्स से दिस्टेंस और यह तो फंक्शन मैच से निकाला ना हमने मैं से निकाला ना मैं से निकला यह तो यहां डेल्टा एक्स लेमदा औब 1 तो यहां कह सकते हो कितना है डिटाइब वेरिफाइब इसको पकड़ के ले जाते हैं वे उपर यहां यहां पर देखो कितना है इनका डिस्टेंस फोर पॉइंट वन सिक्स्ट थी पॉइंट फाइव सिक्स्ट कितना है यहां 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 तो अलग अलग वेवलेंद के वेश्ट तो तो कुछ नहीं तो फिर मतलब ही नहीं होता है यह सब बनता ही नहीं क्योंकि काम नहीं करते दिए तो अलग अलग जगे से स्टार्ट हो रही हैं मतलब एक एक लाइन से नहीं मतलब का वाइट इस्टेंस का डिफरेंस यहीं आएगा इस डिफरेंस अपन दो उसके अंदर तो अगला जो मिनिमा अगर उपर मिलता जो कि देखें कहां मिलेगा लेकिन अगला मिनिमा समझ के कब आएगा जब इनके बीच में डेल्टा एक्स फिरो पॉइंट थी लेम्डा बैट टू हो जाए तो अब ले लो तुम चाहो तो इसका स्क्रींशॉट को अब टूपाय लेम्डा लिखाता ना उससे कैसे लिखा था डिनोट क्या करता है मतलब वह और वह कौंच इंग पांट इसा बना यहां तक ठीक है हमेगा की वैल्यू पाइवेट ही होती है यह टू पाइवाइस सीटी होगा तो बस लॉजिक सिंपली तुम ऐसे सोचो ना मैं तो ऐसे समझता हूँ हर टाइम पीडियोट ती में फंक्शन रिपीट होगा हर लेंडा पे फंक्शन रिपीट होगा इस से अंदाज लग जाता है कि क्या बनेगा यह सब्सक्राइब कर देख रहा है तो पक्का एक्स टू और का डिफ्रेंस कितना होगा और अगर दिस्ट्रक्टिव दिख रहा है तो फिर एंवाइटू दोस्त बच्चा वेंडा में एंवन होगा तो यहीं केस नहीं बन जाएगा तो एंड़ लेंडा वाइटू बोल रहे हो तो वेर रहें इस और यह बोलना मुझे आप तो आखिरकार यह बात समझ गया है तो सिर्फ यह बता रहा है कि अगला मैक्सिमा कम मिलेगा जैसे देखो नहीं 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 वह तो कुछ और यह ना यह बताओ यह मैं ऊपर चेंज करता जा रहा हूं इसको लेते जा रहा हूं इनके बीच का डिफरेंस बढ़ता जा रहे हैं बढ़ते बढ़ते यह डिफरेंस कितना हो सकता है ज्यादा से ज्यादा पाहना थी इत्व सब्वाइननगो खर अरेल से बीच जादा से ब्राबर हो सकता है ज्याद से ज्यादा पाथ डिफरेंस ऊतரू हो क्योंकि दो ट्रेंगल में आया समझ में याद तो मैं यहां से क्या करता हूं यह भटा देता हूं जो कि हमें सर्क पाथ देख रहा है तो जिएमेट्री से देखो कि अगर मैं डिस्टेंस निकालू तो देखो इनके बीच का कितना बना 12.8 और 11.2 कितना बना यह वन पॉइंट पॉइंट भी 1.6 है देखो 8.5 है वह एक्जैक नहीं होगा है न 12.8 के आगे पीशे सिग्निफिकेंट पिगर होंगे जो मिसें है पीन ही है न सिग्निफिकेंट पिगर उसे चार कर लो तो तुन समझ आजाएगा अब देखो एक्जैक नहीं है एक्जैक कब आएगा यह एक्जैक 1.6 के बीच का जब बिलकुल इंफिरिटी पे होगा तो अब जरा समझो हमने इसका वेवलेंट दिया था पॉइंट 6 दिया था यह गैप 1.6 है तो मैं लैम्डा से मल्टिप्लाइड कर दू पता नहीं यह समझना रहे के नहीं एट लैम्डा वाई थ्री लिखा है तो टू लैम्डा प्लस लैम्डा वाई टू लैम्डा वाई थ्री यह लिखा है अब जड़ा सोचो यह वो है जब पाथ डिफेरेंस जीरो यह वो जो है पाथ डिफेरेंस लैम्डा है यह वो जो है जो पाथ डिफेरेंस टू लैम्डा है थ्री लैम्डा पाथ डिफेरेंस कभी आए गई नहीं इसका मतला अगला कभी आएगे नहीं इसमिलर्ली यह वह जब पाथ डिफेरेंस लेमडा बैट यह वह जब तो तो आजाएगा लेकिन काफी दूर आएगा उसका बाद का नहीं आने वाला तो इसको जूम आउट करूँ ना तो जूम आउट से देखो इन्फरिटी वाला तो कभी नहीं बनेगा बंटीकल ऐसेंटू बढ़ेगा लेकिन मैक्सिमा नहीं ले पाएगा तो कितने मैक्सिमा मिनिमा आएंगे यह तो इस पर डिपेंड करेगा यह गैप कितना है तो चुक्कि सोचो कि मैक्सिमा ही दो आने थे इन्फिनिटी लेंथ है तो यूनिफॉर्मली सेपरेटेट तो नहीं हो सकते हो यह समझें यह पॉइंट क्या बोला मैंने थो ही मैक्सिमा आने तो इंफिनिटी लेंथ है पूरी अवेलेबल तो पूरी लेंथ थोड़ी न कवरब कर सकते हो यह रट्टा तो हो नहीं था इसका ज्यादा यूज नहीं है हलाकि उसमें लेकिन वेव उप्टिक्स में हम यूज करेंगी इस चीज़ को पढ़ाने की वजह यह थी कि दरसल यह कि एक्सपरीमेंट जब लाइट के साथ किया गया यह जो सामने सिमिलेशन लेकर है यहां पतली लाइन यहां से लाइट देखी यह तो कॉमन सेंस यह कहता है कि जादा से जादा दो लाइन आपको दिखेंगी अँसए बेकिन दो लाइन नहीं देखती दिखा कैसा जैसा यह पीछे बना है यह दिखा यह दिखता है आउटकम ऐसा है रिया आप्टिक का ड्रॉबेग आ गया पता नहीं ड्रॉबेग क्या चीज़ है लेकिन यह इसा बना यह सर बहुत सारी फ्रिंजिस बना और अब बजह समझ पा रहे होगी कि दो सोर्सेस थे तो कहीं पर उन्हों नहीं कंस्ट्रक्टिव किया फिर डिस्ट्रक्टिव फिर कंस्ट्रक्टिव फिर कंस्ट्रक्टिव तो इससे यह पता चला कि लाइट वाकई में वेव रही होगी क्योंकि यह वेव की प्रॉपर्टी फॉलो कर रही है तो तो सर एक बार दिखाएंगे तो बना दी गई है यह लाइन नहीं है यह कुछ नहीं है यह लाइन कुछ नहीं है तो यह सीधे यह देखो कि आउटपुट ऐसा देखेगा मैक्सिमा को जॉइन कर दिया उससे दिखेगा ऐसा वीच वीच में डिस्ट्रिक्टिव इंटर्फरेंस हो गया है लैंद बड़ती आ रही है उसका जानाम है उसका रिपल मैं पहले वो रिपल का बताऊं कि डेली लाइट में विलकुल सही है यह यूटूब पर वीडियो बना बहुत अच्छे बनाता है पूल में वॉलीबॉल डाल दीती है यह देखो अब ही रन होगा तो पुखेगा अब इसके बाद अपने वीडियो का कॉपी राइट मैसेज आएगा अब एक सिंगल रिपल ऐसे दिख रही है लेकिन जब दो इसने की दो सोर्सेश की वह अब देखना एक अमेजिंग चीज दिखने वाली यह वही जो हमने सब्सक्राइब लाइन दिखने लग गई जिस लाइन पर डिस्टरवेंस हैं नहीं और कुछ पर डिस्टरवेंस सब्से जादा है यहां से अगर मैं लाइन कीचूं तो शायद यह सोच पा रहे हो यह मैक्सिमम यह फील आ रहा है क्या कर रहा हूं आगया समझ में अगर यह विजिबल लाइट होती तो यहां ब्राइटने सबसे ज्यादा होती यह ब्राइट होता यह डार्क होता यह डार्क होता यह ब्राइट होता आया समझ में तो टेली लाइट में जो रिपल्स में होता है वही वेव की प्राइट है सबसे आप प्राइट वाला पर पैचानते के से मलब ऐस पैचानेंगे आखों से देखके पैचानेंगे ना ब्राइट है यह सर्थ इसमें इसमें एक ही वेवलेंद वाली लाइट लेती ना मतलब कोई एक कलर वाली इस एक्सपेरिमेंट पर हाँ सिंगल सिंगल वेवलेंद अधरवाई मुल्टीपल पैटन बनते ही ओ ठोड़ा दिखकत हुचाती समझ जोना एक मिनिट पर यह शेयर करी दिननन पहलता है कि अधियू को जब अधियू कि अधियू करें जो कि अधियू करेंगें झाल झाल सब क्लियर है यहां तक यह सब अब हुआ क्या था सबसे पहले थी पार्टिकल थेओरी यह सब कहानिया है यह सब पूछा नहीं जाएगा यह 1967 में वाय न्यूटन इसके समय ने पार्टिकल थेओरी थी और पार्टिकल थेओरी के हिसाब से लाइट मेड ऑफ टाइनी इलास्टिक पार्टिकल्स यह कहा इतने छोटे पार्टिकल्स हैं कि हमें इंटरेक्शन करने पर फोर्स ज्यादा नहीं लगा सकते मतलब इंटरेक्शन कैसे होता है पार्टिकल्स आये एक वैल्यू बन है रिफ्लेक्शन होगया हम जानते हैं कि रिफ्लेक्शन में थीटा बराबर होते हैं दोनों अगर एक वैल्यू बन है तब भी यही होता है समझ गए और इन्होंने यह यूज करते हुए उन्होंने मिरर की क्विशन निकाल दी थी यह यही यूज करते हुए यह प्रूब कर दिया टैलिसकोब बनाया इन्होंने अपना एक रिफ्लेक्टिंग टैलिसकोप तो जल्वे हो गया है ठीक है एक्स्परिमेंट्टी क्या प्रूसटन प्रव्लिकिंग टैलेस्कोप बनाया है ना को ना तो फिर फॉर को बसेकिंट हिए कौने 12 के रिफ्रेक्षन कैसे होता है तो उन्होंने का रिफ्रेक्षन ओसा को ने फुप होग ap पार्टिकल आ रहे हैं वह मेडर अट्रेक्ट कर देता होगा इसलिए अंदर आ गए अieß करता होगा वो तो हाँ हाँ बहुत सारे लूप होल थे इस वाले में पहला लूप होल तो यह था कि अगर अट्रेक्ट करता है तो स्पीड बढ़ने चाहिए उसकी लेकर लाइट की स्पीड तो मीडियम में कम हो जाती है न तो वैसे यह एक्स्प्लेइन नहीं कर पाए थे तो इनको खुद को डाउट था और सबको इन पर डाउट था इस वारे में लेकिन यह बाकी सब चीजों को एक्स्प्लेइन कर पा रहे थे कि रिफ्लेक्शन और पार्टिकल क्या है उस समय ही एटम की खोज़ हो रही थी तो यह थियोरी दुनिया में चली आ रहे थी कि साइंटिस्ट थे इन्होंने साइमल्टेनिसली वेव थेरी दे रखी थी यह भी 1672 के आसपास ही था इन्होंने कहा था नई लाइट वेव थे सर्प्राइजिंगली इन्होंने रिफ्लेक्शन और रिफ्लेक्शन दौनों वेव से प्रूब कर दिये थे दौनों प्रूब कर दिये थे कहा कि लाइट को अगर हम वेव माने तो रिफ्लेक्शन और स्नेल्स लॉफ रिफ्लेक्शन दौनों प्रूब कर दिये थे लेकिन फिर भी इनकी बात को उतनी तवज्यों नहीं दी गई बजह क्या थी कि एक बहुत बड़ा कुशन अगर लाइट वेव है तो वेव तो फैलती है तो फिर ये वेव लाइट क्यों नहीं फैल लई है लाइट तो स्ट्रेट लाइन में जाते हुए फील होती है और पार्टिकल थेओरी को सपोर्ट आथा में ली तो हाइगन से यह कहा कि जैसा साउंड हम बोलते हैं पूरे सराउंडिंग में फैल जाता है तो लाइट पर हमने किया तो लाइट क्यों नहीं फैल जाती है ऐसे यसे समझे ना लाइट तो जनरली स्ट्रेट लाइन में मूग क कि जरूत पढ़ती है क्यों उस समय वीव कौन-कौन सी डेली में थी साउंड विव थी रसी वाली वेव थी और याई मेसा यह जो पूरी दुनिया डिया में यहां कुछ नहीं exist कर रहा है वेक्यूम में भी एथर है जो किसी के साथ इंटरेक्ट नहीं करता वो सिर्फ light को move कराने का काम करता है तो यह चीज लोग इस पर convince नहीं हो पाए इस बास से और उससे भी बड़ी बात कोई experimental evidence नहीं था इथर का भी नहीं था और वेव के होने का भी नहीं था और उससे भी एक और important factor था Newton की बहुत ही जादा चलती थी उससे में तो को यह नियूटन की प्रस्टीज इतनी थी तो इस वजए से हाइगन को शांद कर लिए क्या हर चीज की शाड़ेंग नहीं कर रही है नहीं नहीं ऐसा थोड़ी है नियूटन ने अके ले ढूल दिया था सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर रहे थे नियूटन को ज्यादा जीनियस थे इन्होंने सब की चीज़ों को collect करके सब्सक्राइब कर देखें नियूटन के तीन साल का फ्लू लू हो गया था कुछ हो गया था तो तो तीन चार साल कॉलेग तो तो नियूटन के समय कुछ फ्लू अगयरा हो गया था कुछ जो भी माहारी तो बंद कर दिये गये थे कॉलेज दो-तीन साल के लिए जो भी फैला था तो नियूटन जैसी ब्रेन को अगर तीन-चार साल फ्री मिल जाएं कि कुछ ही नहीं करना आपको उसी दौरा नगत करती सब धूंड़ा नुवारा सुनी थी मैंने कमरे बंद हो गए तो दो साल कि हमें लगता है तो हम पब जी खिलना चालू करते हैं पूरा खिल रहा था तो यह कहानी थी तो इन्हों ने वेव थिरी उस समय इनको कंवेंसिंग लग रहा था कुछ यह नहीं लॉजिक कंवेंसिंग लेकिन खासकर सबसे बड़ा मुद्ध यह था कि लाइट स्टेट लाइन में फिर क्यों करती है तो इसका आंसर नहीं दे पाए थे ठीक है लेकिन अब अगली घटना घटने वाली थी अठारा सो असी कुछ अठारा सो के करीमा असी तो नहीं अराउंड अठारा सो यंग ने थॉमस यह इन्होंने एक अधारा ने ब्राइट डार्क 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 आए या ना माइक्रोस्कोप से देखना पड़ा तब राइट डार्क है नेकड आई से समझ नहीं आते तो उन्होंने का यह तो ठीक वही है जो पानी की रिपल में होता है तो इन्होंने का यह तो बिल्कुल ही एक्जैक्ट ली वही आ रहा है फिर उन्होंने क्या किया कैलकुलेशन करना चाली और जब कैलकुलेशन करके देखे तो एक्जैक्ट वैल्यूस थी और एक्जैक्ट वैल्यूस ने यह कहा कि भाई हाइगन तो बिल्कुल सही कह रहे थ सब्सक्राइब का दूसरा नां तुम एक्सपरिमेंट कह सकते हैं कुछ तो शुरू किया होगा ना केल्कुलेशन करते समय तो वह अपन करेंगे करेंगे अब इसे फरके नहीं पड़ा कि क्या है वो तो इधर भूल गए वह तो यह समस्य अभी थी ना क्या हुगा जिवह नहीं नहीं यंग ने कहा नहीं भाई यह तो वेव बिलकुस सही आंसर आ रहे है अब इनसे पूछा अगर वेव है तो फैलती क्यों नहीं नहीं का इसका अगर वेव्लेंद बड होता है इसकी वेवलेंद का और क्या है एंक्स रोन इसांट की वेवलेंद का ओर सेंटीमितर सका है सांट का इसलिए साॉंड में फैलाओ देखता है लाइट में फैलाओ नहीं देखता ह। तो इन्होंने का due to small wavelength the dispersion light और वाटेवर इस इस वेरी स्मॉल इस एक्स्रीम ली स्मॉल मीज इतना स्मॉल इटकेड बाइन एक्स्रीम तो अब बड़ा क्वश्चन अभी भी था कि डिए तो मेडियम क्या है तो फिर एक्दम से experiment back-to-back hona-ei scientists को motivation मिला कि बाई ether ढूनो ये तो mysterious element है तो पता नहीं किया है ether तो ढूनना चालू हुए back-to-back experiment होना चालू हुए और हर experiment में एक ही नतीजा निकला there doesn't exist any such thing like ether कि ether type की चीज एक्सिस्टी नहीं करते है हर experiment ने deny कर दिया तो फिर बाद में पता चला कि actually medium की जरूरत ही नहीं होती क्योंकि electric और magnetic field oxalate करते हैं इसके अंदर जो propagate करने के लिए medium की need नहीं होती जिनको बाद में पता चला कि इसके अंदर electric और magnetic field ने यह तो बहुत में अधर बस इनने ऐसी बोल दिया था ऐसे नाम अच्छा लगाई तो इथर से लेके देखो वो कौन साथ फोर वाली कोई यहां तक ठीक है तर तो इलेक्ट्रिक कोई medium कह रहा है आपन तो मुद्दा सिर्फ एक ही बचा था आपकि यह इधर तो है नहीं फिर क्या है तो इसके बाद अब और भी जीनियस साइंटिस्ट आगया मैक्सवेल लॉरेंज आइंस्टैन इन्हों ने मिलके नई थेओरी दी इन्होंने कहा कि लाइट कुछ और नहीं इन्होंने कहा लाइट अक्टार वेज्ट सिंप्ली ऑक्सिलेटिंग एलेक्ट्रिक एंड इन्होंने का इलेक्ट्रिक और मैगनेटिक फील के जो ऑक्सिलेशन है वही हमारी लाइट है तो जो मैं बता चुका हूं वैसे कि इलेक्ट्रिक फील ऐसा है मैगनेटिक फील इस पर बेंडिक लॉर इस में है और कुछ ऐसा है तो यह हमारी electromagnetic disturbances तो उन्होंने कहा oxalating charge generates electromagnetic एक classical law of electrodynamics डबलटू इसको लाइट कहते हैं तो मैंटर वेस वाला मैंटर वेव अलग चीज एलेक्ट्रो मैंटर वेव नहीं है मैंटर वेव तुसरे पर यह मैंटर फिर और यह मूँव कैसे कर रहे हैं इसको क्या फॉन आ रहा है इसका कि मैं बगल में बैठा हूं धक्का लग रहा है भाग लो तो यह अग्नेटिक डिस्टबैंस ही है जो एक जगे से इंपर आपस में फॉर्स आ रहा है यह को रहा है वह अपनों आपने बताया था फॉट नमेट्रो मैगनेटिक बें वह जल्दी मैंज पहुच्छा जाता यह प्रूफ कियाता ला आ इसके पास energy कौन सी है कोई दिकत नहीं हमने का हमारे पास तो है अगर एक पास आज कि वह इसे फिर्ट में एक इनर्जी प्रोप्रॉश्टन इंप्लिट्यूट समझके क्या है इंप और एंपली इनकी मैक्समम मैलिव पर इमैक्स पर बीमें कैसे सब इसको है आए ना दोरों पर और बी की maximum value है और उन पर डिपेंड कर रहा है तो वह एंप्लीटूट पर डिपेंड करेगा बस तुम्हें क्या याद रखना है इसमें एक ही चीज़ कि energy is proportional to energy or intensity जो भी आप लेको अप्लीटूट जितना बड़ा energy उतनी इंप्लीटूट डबल करोगे energy चार गुली होगा इनर्जी पर एरिया होता है इंटैसिटी अभी नहीं कल लिखना यह नहीं कल शुरुआ करोगा इससे आज बस थोड़ा सा इडिया दे रहा है तो अब बस यह समझो कि वेव थेओरी क्या कहती है वेव थेओरी कहती है कि there is continuous transfer of energy वेव थोड़ी यह कहती है कि energy continuous transfer होती रहती है कि अगर हमारी वेव एक जगह से दूसरी जगह जा रही है जैसे यह रिसीवर है तो यह वेव एब्सॉर्ब कर रहा है तो इस रिसीविंग एनर्जी कंटिनियस यह यह लगातार एनर्जी रिसीव कर रहा है क्योंकि लगातार इसकर वेव गिर रही है ठीक है लेकिन इसी बात को डिफाई किया फोटो एलेक्ट्रिक एफेक्ट लफड़ा यहीं हो गया कि जब फोटो एलेक्ट्रिक एफेक्ट की स्टडी की गई तो यह पार्टिकल है ना यह पार्टिकल थोड़ी ना ऑक्सिलेट कर रहे है जो पहले यह था कि पहले था पार्टिकल है पहले हैं तभी मीडिया तभी बेव करेगी तो इन्हों ने कहा कि यह पार्टिकल है यह तो फील्ड है यह फील्ड ऑक्सिलेट कर रही है पार्टिकल ऑक्सिलेट नहीं कर रहा है अच्छा तो अब हमेशा कंटीनियस एंचि ट्रांसफर करती है अगर किसी चीज़ पे वेव गिर रही है तो वेव लगातार इनरजी उस पर कट्टी करेगी सवरे इसमें निमिटेट आवांट आफ अब समझो ना एक मिनिट देखो माल लो यह मैटल है इसका वर्क फंक्शन होता दो इलेक्ट्रॉन एक लाइट इस पर गिर रही है तो क्या है यह इलेक्ट्रोन इस लाइट को एब्सॉर्ब कर रहा है इलेक्ट्रोन पर लाइट गिरती इलेक्ट्रोन एब्सॉर्ब कर रहा है लाइट को तो यह लाइट इकट्ठी होती जाएगी होती जाएगी कब तक जब तक इसका नियूट्ट दो इलेक्ट्रॉन iç टोगी ये बाहर निकल जा इसमें यह डाउism hai वो कानेटिक में कैसे कंवर्ट हो रही है मतलब क्या चुम्र्ड और हाँ होता है मोमेंटम मोमेंटम भी तो ट्रांसकर होगा इसके हिसाब से इसके हिसाब से फोटो इलेक्ट्रॉन ध्यान देना फोटो इलेक्ट्रॉन विल ऑल्वेज इन क्योंकि कभी ना कभी तो निकलेगा और इसे हिसाब से विशन सम्ट लेग्व इस विट्रों इंटेंशिती है डेपेंदिंग इंटेंशिटी सचोव अगर इंटेंशिटी लाज होगी तो टाइम नेंगा लेकिन इंटेंसिटी स्मॉल होगी तो ताइम सिगनीफिकेंट लग सकता है क्योंकि वही एनरजी कठी होने में टाइम कम यह ज्यादा लग सकता है डेबंड करता देब कितनी तेज है यह बाता है समझ में इसी समय हाफ लाइफ अगयरा सब आ गया लेकिन समस्य यहां हो गई क कि जब एक्चुल एक्सपेरिमेंट किया तो यह कभी नोटिस नहीं किया भले चाहिए इंटेंसिटी बिल्कुल कम क्यों नहीं कर दी तो इंटेंसिटी बहुत कम कर दी तो इंटेंसिटी बहुत कम कर दी तब भी टाइम नहीं लगा तब भी तुरंत रीडिंग आ गए तो यह लफड़ा हुआ कि यह तो यहां वेव थियूरी से कुछ गड़बड हो गया उससे बड़ी सब्सक्राइब और थी अगर फ्रिक्वेंसी एक पर्टिकुलर फ्रिक्वे सब्सक्राइब और इसमें एक और तीसरा बड़ा इशू इसमें यह था कि जब इलेक्ट्रोन बाहर निकला वेव थियूरी के हिसाब से यह जीरो प्लस कानेटिक एनरजी लेके निकलेगा सुच्छो सब्सक्राइब ख्रvation यह खोकि अब लेकिन आपने photoelectric effect तो बड़ी रखा है कि HF माइनस 5 ये कानुटिक energy आई थी तो गया बड़ा हो सकता है जैसे HF तुमारा 6 electron volt है 5 2 electron volt है तो ये तो 4 electron जिसका चार जिसका दो खर्च हो गया और चार कार्च हो लिए न हुगा ना कहीं भी मतलब वो तो वर्क फंक्शन में हुगा ना खांने ड्टे जिसका चाट खा जीका प्टेकरेंटन यह और ये यह द्खे ακर ना अगर इसमें लिख ह splendida रही है है लाइट हमने बहुची पार्टिकल बाहर निकल रहे हैं अब हम क्या करते हैं इसकी इंटेंसिटी कम करके दें ंटेंसिटी कम कर देखो कम फौ्ट ऑन गिर रहे हैं हैं समझने इंटेंसिटी कम करी कम फोटोन कम धिर रहे हैं तो खम इलेक्टरॉन निकल इंटेंसिटी बढ़ाई ज्यादा फोतन निकले ज्यादा paul प्रूंगत प्र consultant perspective यह यह लाइट देखा कैसी है लाइट ज्यादा डार्क होगी ना पांम यह लाइट देखा दुंदली होगी उलाइट कंती ओगप प्रूंगत यह तो अगर तुम रीडंग देखो न इस ए M2E1.03 देखना अभी रीडिंग जीरो पर जीरो है मैं बढ़ा रहा हूं दो डॉट लिए पॉइंट वन पो पॉइंट टूइट चार डॉट पर कि påउंसन्स लग रहा है कि मैं यह बढ़नी कहा ऐसा हो नहीद है लाकर किनी जैदा इंटैंसिटी मृटनम इस इदिए इन ज्यादा जितने जहाइद फोटों उतने ज्यादा एलेट्र Completely ंटैंसिट्यू उच्छत tämä इंटेंशिटीiking का ग्राह स्ट्रेट लाइंड तो जितने पहले एलेक्ट्रों निकल रहे तो उसके दस गुने निकलेंगे एनर्जी तो वह रही ना एनर्जी मतलब क्या है यहां पर उन्य कानेटी एनर्जी से रहेगी अधेखो इलेक्ट्रों जितने तेज अब देख रहे हैं ना उतनी तेज़ अधे एलेक्ट्रों की स्पीड नहीं बड़ी है उजाद हुए इस पीड़ेगी यहां से यहां अगर से जाए जाए तो एलेक्ट्रों स्लोभ निकलेंगे इसलो निकलेंगे यहत्व हो गय?", अपनी तरब से वोल्टेज नहीं बढ़ा रहा हूं वॉल्टेज जीरो है तो यहां तेज निकल रहे हैं और ऐसे मैं कम करते जाओं करते जाओं करते जाओं एक समय ऐसा आएगा कि इलेक्ट्रॉन अभी भी पहुंच जा रहे देखो कुछ तो पहुंच ही रहे हैं अभी भी कुछ पहुंच रहे हैं लेकिन जैसे मैंने यह कर दिया अब देखो इलेक् देखते हैं वर्क फंक्शन कितना है बच्चे का टू पॉइंट वन टू सीजी है मैं यह देखो देखा राइट साइड और यहां कितना है वन पॉइंट नाइन टू तो फोटॉन तो गिर रहे हैं लेकिन वो कैपेबल नहीं है इलेक्रॉन को बाहर निकालने के लिए तुकि वर्क फंक्शन से छोटा है लेकर मैं वर्क फंक्शन से बड़ा ले लेता हूं तो जो एक्स्ट्रा है वो इसकी कानेट के नजी में चली जाएगी कितनी आंट्रण निकाल उसकी सब्स्क्राइब और टोर्व लेंट के लिए से स्पीड चींज हो रही है एक एलेक्ट्रॉन एक ही फोटॉन ले सकता है तो एक एलेक्ट्रॉन निकल ला कीवल एक फोटॉन से एक एलेक्ट्रॉन निकल ला है ऐसे वन वन रिलेशन नहीं है लेकिन ऐसा है कि एक फोटॉन एक एलेक्ट्रॉन पर गिरेगा जरूरी नहीं व लास्ट इसमें यह वोल्टेज और बता देता हूं कि अगर वोल्टेज के साथ बनाते तो अभी देखो क्या हो रहा है कि कुछ होता है कि कुछ an american करके वापस चले आपस में भी एलेक्ट्रौ को लाइट करते हैं को जो हलकेुग होताँ है कम Colorado लोट जाते हैं चर अगरा के Western तो अगर मैं इनका वोल्टेज बढ़ा दूँ अगर मैं इसका वोल्टेज बढ़ा दूँ तो देखो इलेक्ट्रों तेज होगया दिख रहे है तेज होगया है वोल्टेज कम कर दूँ तो इलेक्ट्रों स्लो लेकिन सब नहीं रुख पा रहे हैं कुछ तो पहुंच रहे हैं कुछ पहुंच रहे हैं लेकिन मैक्सिमम एब्सॉर्ब हो जा रहे हैं अब देखते हैं एक मिनिट इसका 3.71 वर्क फंक्शन 2.12 है तो काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम है 1.5 के करीबन लेकिन रोकने वाला वन एलेक्ट्रोन वोल्ट है तो यह जीरो से वन काइनेटिक एनर्जी वालों को रोक देगा स तो चो यह रिवर्स बैक हो जाएंगे यह समझ आ है लेकिन बंसे बाड़े बंसे बड़े क्रॉस कर जाएंगे तो समझ में आ रहे हैं जो क्रॉस कर जा रहे हैं वो कौन से उनकी कानेटिक एनर्जी बंसे ज्यादा है तो यह स्टॉपिंग पोटेंशल उनको रोक नहीं पा रहे है सब को रोकना है तो क्या करें पॉइंट फाइव को रोक दिया जाए नेगेटिव में अगर वन पॉइंट फाइव से सड़ी नेगेटिव में वन पॉइंट फाइव से बढ़ा कर दो यह वन पॉइंट फाइव पर रुख गया देखो जो सबसे तेज होगा वह भी पॉइंट फाइव से स्लाइटली ज्यादा है ना वर्ट फंक्शन वन टू हां पॉइंट सिक्स के वन पॉइंट सिक्स के गरीब है एकाद तो फिर भी पहुंच रहा है देखो एकाद फिर भी पहुंचेगा लोट के आ रहे हैं नहीं नहीं कुछ तो एकाद पहुंच जाएगा देख नहीं रहा होगा देखो यह पॉइंट ऊपर है यह जो ब्लेंग कर रहा है ना पॉइंट हलका सब एकाद कोई पहुंच गया होगा बहुत कम प्रोबिलिटी यह अब अगर मैं यह 1.5 से ज्यादा कर दूं थोड़ा भी ज्यादा तो फिर मैं कुछ भी कर लूँ जैसे यह लिए मैं 1.2 ले लिए तो अब जो सबसे तेज है वो भी नहीं पहुंच पाएगा तो यह क्या हो रहे है री एब्सॉर्ब हो रहे है यह फीला रहा है कि यह वापस ऐसे जा रहा है और ऐसे एब्सॉर्ब हो जा रहा है लेकिन यहां क्या कर रहा है यह लेकिन अगर मैं यह पोलेरिटी इसकी बदल के पॉजिटिव कर दूं अब सपूर्ट करने लग गया है और तरी जो ठीक है लेकिन अब एक चीज जिस पर अब ध्यान नहीं दे रहे होगे अब ध्यान देना पड़ेगा तो में यह ग्राफ पर यह जो ध्यान देना पड़ेगा कि यह ग्राफ देखो है तो मैं जीरो वोल्टेज से चालू करता हूं यह जीरो वोल्टेज अब देखेगा इस ग्राफ को अगर मैं वोल्ट अभी भी करेंट है वाई डारेक्शन में करेंट है यह करेंट है तो जीरो वोल्टेज पर भी कुछ न कुछ करेंट तो है अब अगर मैं वोल्टेज बढ़ाता हूं तो करेंट बढ़ रहा है देखो लेकिन बढ़ने के साथ यह कॉंस्टेंट हो गया काफी जल्दी इसका मतलब क्या है वो जितनी मैक्सिमम चाहिए थी न हमने वो दे दी क्योंकि हर एलेक्ट्रॉन अगर कैथोड का अनोड पे पहुंच गया तब नए थोड़ी ना पैदा कर लेगा क्या कुछ तक्रा के वापस लॉट जा रहे थे वह वापस नहीं लॉट रहे हैं तो हर वो जो एलेक्ट्रॉन पैदा हुआ वह वह हम एनोड कैथोड से अनोड पे ले गए हैं अना उन्हें कहते हैं अगर सर्केट कंप्लीट नहीं होगा तो कुछ देर बाद बंद हो जाएगा क्योंकि इस पर प्लस चार जाएगा और यह खुद ही लेक्रॉन को वापस खिंचने लगेगा अगली वापस जाता है तो इसका क्या होता है जब वापस जाने नहीं नहीं इस पर देख लो अब अगर मैं इस वोल्टेज को और कम करता हूं कम होता गया होता गया और एक समय ऐसा है यह सीरो हो गया हमारा वोल्टेज स्टॉपिंग पोटेंशल हो गया हो आ गया समझ में इसके बाद वोल्टेज घटाने का कोई से थोड़ा से जाता रखा तब भी अपनी कह सकते ना कि यह ना सारी जाएंगे कैट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् रहे थे वह भी वापस चले गए ना कोलिजन का सरी खतम हो गया हमने इतनी एनरजी दे दी कि सबको सीधा कर दिया यह आया ना इस वोल्टेज के बाद कॉंस्टेंट वोल्ट है इसके बाद कॉंस्टेंट हुआ हमेशा से थोड़ी पर यह यह ना इस बैट्रॉन पर फोर्स दाएं तरफ लगाना है तो इलेक्ट्रिक फील वाएं तरफ चाहिए ना इस प्रबैट्री के साफ से तो प्लस का यह तरह है ना क्या बैट्री की टर्मिनल से इसका प्लस माइनस वैसे होना चाहिए था तो थोड़ा इससे भी खेल लेना इस तो बता रिजे हाइक ने रिफ्लेक्शन और रिफ्लेक्शन कैसे बताए तब नहीं वह टॉपिक नहीं पढ़ोगे कुछ नहीं पाइगला टॉपिक नहीं पढ़ना एक साथ ही कर लोगे सब दो पढ़ेंगी दो तोपेक और वह भी बात रखी इसमें आपको एक घंटे का लेक्शर और दूंगा वो जल्दी जल्दी देख लेना उसमें कुछ नया नहीं है फोटो इलेक्रिक्ट के तो तीन कॉश्चन होगे बाकी डी सिटी करने है ठीटिकल डी सिटी है पूरी अगर तुमने 11 में कर रखा होगा ना फोटो किया है कुछ चीनों को एक घंटे का है उसी में 15-20 मिनिट को मैंने वेट किया होगा कॉश्चन दिया था मैंने काठा नहीं इस बार तो चालीस-पैंतालीस मिनिट पा होगा किया बचा करने को अरे बहुत बचा है तो करते रहते हैं चलता रहते हैं तो किसी ने कुछ किया है अपन को पता नहीं ना अपन इतना चोटा पड़ते हैं ना कौंटम में तो हो रहा है कौंटम कंप्यूटिंग नहीं हो रहा है मैं अपने से लेवल से उपर उठ चुकी है चीज़े तो अपन को समझ में भी नहीं आता कि क्या चल रहा है अब यहीं तो कर लो अब यहीं तो कर दो रहा है